बूर्णिंग कर्णिदेट्स इस ब्रिगेडिया आमाद आरायन फ्रॉम टिशुल डिफेंस अकेडमी राची अभी एक आस्पेक्ट है होबी इसके बारे में भी जरूर पूछा जाता है तो हम यह मानते हैं SSD में कि होबी इस इंपॉर्टेंट आस्पक्ट अफेव परसनल्टी होबी क्या होता है होबी वो है जो आप अपने जो दिये गए सिलबस से आप बाहर के जिन्दगी में काम करते हैं जो आपने शौक से काम करते हैं उसको हम होबी बोलते हैं जो कि आपको आपकी स्कूल या पॉलिज के करिकुलम में शामील नहीं भी हो सकता है For example, कोई गाना गाता है, कोई म्यूजिकल इंस्ट्रुमेंट कोई प्ले करता है, कोई पहाड़ों पर चलता है, जाता है, या कोई टूरिस्ट बनके अलगले जगह बहुंता है, तो यह सब होबी हैं, तो मैं यह सुझाओ दूंगा, कि आप अपने जिंद्गी में जरूर कोई जो हई रूए, कोई हववी आपको इंठीब करें, ये आपको परस्मृर्टीघम में काफी काम आएगा. अभी हववी कई प्रकार की हो सकते हैं, तो मैंना यह मालना है, जो एक्टिव हववि जिसमे की आपका जो इन्वर्मेंट है वो ज्यादा है, जादा है, That is more important रिनяж 우선 बड़िया अश्रपी और से महलं का ना चाहा हूँ। अब हिंक आप गाना सुनते हैं अभी कोई भी ut सकता है। सब लोग के आटर सुनते हैं। यह कुई बहुत बड़ी बात नहीं है। लेकिन अगर आप मेज़क शुल कोई ja अकै Khber इसका आप ठान रखे और अगर आपकी जिंदगी में कोई होबी नहीं है तो मैं सुझाओ दूंगा कि आप जरूर कोई होबी को इंटूर करें और इसके बारे में आप ध्यानकारे भी हासिल करें अई बार हम देखते हैं कि कैंड़ेट ने कहा कि मेरी होबी है पेंटिंग कर लेकिन उसको हम सिंपल सवाल करते हैं कि बताओ इंडिया की दो फेमस पेंटर करना उनको पता नहीं है तो यही मेरा कहना है कि जो आपने होबी चुना है उसके बारे में कुछ इंफरमेशन आप हासिल करें तो यह आपके बड़े काम की बात है तो आज ही जोइन करें और स् गलाज़स